Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, आज हम बात करने वाले हैं U P P S C दो हज़ार तेईस चौबीस की जो वैकेंसी आने वाली है इसके बारे में। तो यहाँ पर थंबनेल में आप देख सकते हैं U P P S C vacancy दो हज़ार तेईस और यहाँ पे एक जो पेपर कटिंग आप देख सकते हैं यहाँ पे दी गई है, U P P S C दो माह में तीन हज़ार पदों पर शुरू होगी भर्ती। तो इसके बारे में पूरी अपडेट हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, जिसमें कि हम बात करेंगे जो ये भर्तियाँ आ रही हैं, क्या इसमें इस नर्सिंग की इस बार भर्ती आएगी या नहीं आएगी। अगर हाँ, यानी कि अगर वैकेंसी आएंगी तो कितनी पोस्ट यहाँ पे जारी की जाएंगी, और अगर वैकेंसी नहीं आएंगी इसमें तो कब तक आएंगी नर्सिंग की भर्ती U P P S C से, इसके बारे में डिटेल से इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलते हैं फ्रेंड्स डायरेक्टली अपडेट पर। तो सबसे पहले यहाँ पर अगर हम बात करें कि यहाँ पे जो नोटिफिकेशन एक जारी की गई है अभी कुछ ही समय कुछ ही दिन पहले जो है पेपर में यह कटिंग देखने को आपको मिली थी, जिसमें कि आपको देखने को मिला था कि U P P S C दो माह में तीन हज़ार पदों पर शुरू होगी भर्ती। तो U P P S C से ये अपडेट निकल आई कर आई थी, जिसमें कि बोला गया कि दो माह में तीन हज़ार पदों पर भर्ती शुरू होगी। तो U P P S C की वैकेंसी यहाँ पे आ गई है और बहुत ही जल्द इसकी नोटिफिकेशन भी आप लोगों को देखने को मिलेगी, जिसमें कि काफ़ी सारे पदों पर यहाँ पे भर्ती प्रक्रिया होने वाली है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ कि पाँच हज़ार एक सौ तीन पदों पर अभी चल रही है चयन प्रक्रिया। तो चयन प्रक्रिया यहाँ पे चालू है, पाँच हज़ार प्लस पदों पर यहाँ पे चयन प्रक्रिया भी अभी चल रही है। तो ऐसे में यहाँ पर जो है कितने पदों पर भर्ती आएगी, तो यहाँ पे दो महीने में तीन हज़ार प्लस पदों पर भर्ती निकालने की तैयारी है। तो इसकी सबसे पहले पूरी अपडेट ले लेते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं क्या इसमें नर्सिंग की भर्ती आएगी या नहीं आएगी। तो चलते हैं इसकी कटिंग पर। सो फ्रेंड्स, ये पेपर की एक कटिंग है जो कि अभी सत्ताईस अट्ठाईस अप्रैल में यहाँ पे न्यूज़पेपर में आपको देखने को मिली थी। अट्ठाईस अप्रैल को आप लोग सभी लोगों ने ये नोटिफिकेशन देखी होगी। तो जिसमें कि ये बोला गया था कि U P P S C ने बोला था कि दो माह में तीन हज़ार पदों पर शुरू होगी भर्ती। तो तीन हज़ार पदों पर भर्ती प्रक्रिया यहाँ पे शुरू होने वाली है U P P S C की तरफ से। तो सबसे पहले यहाँ पे अपडेट ले लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं प्रयागराज उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी कि U P P S C दो महीने में तीन हज़ार पचपन पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू करने जा रहा है। विभिन्न विभागों के इन पदों के लिए मई जून में भर्ती विज्ञापन जारी होने के साथ ही आवेदन प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साफ साफ लिखा हुआ कि तीन हज़ार पचपन पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू करने जा रहा है U P P S C और ये विभिन्न विभागों के अंतर्गत यहाँ पर पद निकाले जाएंगे, जिनके लिए मई जून में भर्ती विज्ञापन जारी किया जाएगा और उसके साथ ही आवेदन की प्रक्रिया यानी कि आवेदन आपसे आप लोगों से इनवाइट कर लिए जाएंगे, आवेदन आप लोगों से मांगे जाएंगे। मई जून में आप लोगों से आवेदन मांगे जा सकते हैं। फिर यहाँ पे सेकंड पॉइंट दे दिया है, यहाँ पे U P P S C इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस तक पाँच हज़ार एक सौ तीन पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर चुका है और चयन प्रक्रिया चल रही। इस तरह एक वर्ष के दौरान आठ हज़ार एक सौ अट्ठावन पदों पर भर्ती होंगी। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस तक का जो शेड्यूल था उसके अंतर्गत पाँच हज़ार एक सौ तीन पदों पर जो है भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया जा चुका है और जो चयन प्रक्रिया उस पर चल रही है, पाँच हज़ार एक सौ तीन पदों पर चयन प्रक्रिया चल रही है। इस तरह से पूरे एक साल में आठ हज़ार आठ हज़ार एक सौ अट्ठावन पदों पर भर्ती होंगी, यानी कि पाँच हज़ार पदों पर जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है और तीन हज़ार पचपन पद जो बार अभी निकाले जाएंगे उनको जोड़कर पूरे साल में आठ हज़ार एक सौ अट्ठावन पदों पर कम से कम भर्ती की जाएगी। अब यहाँ पे आगे पॉइंट दिया गया, जून के बाद अन्य विज्ञापन भी जारी होंगे। इस तरह दस हज़ार से अधिक बेरोजगारों को नौकरी मिलेगी। आयोग ने इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस तक के तेरह हज़ार एक सौ दस पदों पर भर्ती के विज्ञापन जारी किए थे। इनमें से बारह हज़ार दो सौ छत्तीस पदों पर चयन प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। तो यहाँ पे काफ़ी जो है U P P S C ने इस पर जो है जितने विज्ञापन जारी किए थे उसमें से काफ़ी संख्या में भर्तियाँ कर भी दी हैं। और इसमें Staff nurse की भी एक भर्ती ऐसी थी जो कि काफ़ी समय से अटकी हुई थी, उसको भी यहाँ पे भर लिया गया था। उनकी ज्वाइनिंग अभी हाल रिसेंटली नवंबर में दिसंबर में हुई है। तो ऐसे में यहाँ पर अब हम बात करने वाले हैं कि ये जो भर्ती जारी की गई क्या की जाएंगी तीन हज़ार पचपन, क्या इसमें नर्सिंग समवर की वैकेंसी आएंगी, क्या इसमें Staff nurse की वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी? तो इसके बारे में अगर हम बात करें तो मैं आपको बता दूं कि मे बी इसमें ये वैकेंसी आपको देखने को नहीं मिलेंगी। काफ़ी सारे जो है यूट्यूब चैनल्स पे ये बोला गया कि तीन हज़ार पचपन पदों में जो है नर्सिंग की वैकेंसी आएंगी और श्योर है। तो मैं श्योर तो नहीं कह सकता हूं, लेकिन मैं इतना ज़रूर कहना चाहूँगा कि इन तीन हज़ार पचपन पदों में नर्सिंग की वैकेंसी में भी ना आए। हाँ, हालांकि सोलह सौ प्लस जो है वैकेंसी अभी जो है खाली रह गई थी, सीट वैकेंट रह गई थी, जो पिछली वैकेंसी भरी गई थी उसमें सोलह सौ वैकेंसी सीट्स वैकेंट रह गई थी, उन पदों पर भर्ती होनी है। लेकिन उससे पहले अभी यहाँ पे जो है आ, यहाँ पे जो ये वैकेंसी निकाली गई थी इसके हिसाब से, क्योंकि U P P S C करीब चार साल में एक बार यहाँ पे vacancy staff nurse की यानी कि नर्सिंग की जो vacancy U P P S C निकालता है वो करीब चार साल में एक बार जो है वैकेंसी निकालता है। जैसे कि दो हज़ार सत्रह में निकली, फिर दो हज़ार इक्कीस में निकली, तो इस तरह से अब चार में दो हज़ार चार साल देखा जाए तो इक्कीस चार पच्चीस दो हज़ार पच्चीस में ये वैकेंसी की उम्मीद की जा सकती। लेकिन यहाँ पे कब तक आएंगी वैकेंसी, तो मैं यहाँ पे जहाँ तक जो अभी तक जो इसका रूटीन रहा है, जो वैकेंसी का नर्सिंग की वैकेंसी जो आती रही है चार साल के अंतराल पर, उसके हिसाब से तो इन तीन हज़ार पचपन पदों में नर्सिंग की भर्ती नहीं आएगी। काफ़ी यूट्यूब चैनल्स पर बोला भी गया है कि हाँ वैकेंसी आएंगी, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है इसमें वैकेंसी नर्सिंग की आपको देखने को नहीं मिलेंगी। और कब आएंगी वैकेंसी, तो इसके बारे में अगर हम बात करें तो मैं आपको बता दूं कि दो हज़ार चौबीस में इलेक्शन है और इलेक्शन से पहले जो अभी चार साल का जो मैं बता रहा था कि चार साल में एक बार नर्सिंग की वैकेंसी जारी की जाती है, हर हाल में आती है। तो ऐसे में ये वैकेंसी आपको दो हज़ार पच्चीस के बजाय दो हज़ार चौबीस में देखने को मिल सकती हैं।
दो हज़ार चौबीस में देख ये वैकेंसी आने का रीज़न ये भी है क्योंकि दो हज़ार चौबीस में जब इलेक्शन है तो दो हज़ार चौबीस आप सभी को पता है इलेक्शन से पहले सरकार जो है कुछ बड़ी वैकेंसी निकालती है, कुछ अच्छी वैकेंसी निकालती है और कुछ ऐसे वादे करती है जिससे लोगों का ध्यान उसकी तरफ आकर्षित हो और उससे उनका जो है एक आ, यूथ कैंडिडेट भी काफ़ी सारे जुड़ जाते हैं। जब वैकेंसी आती है तो काफ़ी सारे यूथ वैकेंसी कैंडिडेट्स भी जो है उस पर्टिकुलर पार्टी से जुड़ जाते हैं जो वैकेंसी निकालती है कि हाँ चलिए ठीक है, अच्छा है, कम से कम वैकेंसी तो जारी की, इतनी सारी वैकेंसी है। वो वैकेंसी वहाँ पे क्लियर हो या दो हज़ार चौबीस में ना हो ये इसकी गारंटी नहीं है, बट ये वैकेंसी दो हज़ार चौबीस में आपको देखने को मिल सकती है इलेक्शन से पहले, क्योंकि इलेक्शन से पहले ऐसे कई सारे वादे जो है सरकार आ, लोगों से करती है जिससे काफ़ी सारे लोग भी जुड़ते हैं और काफ़ी सारे जो है नए जो कैंडिडेट होते हैं, जो नए अभ्यर्थी होते हैं, यंग यूथ जिसको बोलते हैं, वो भी काफ़ी सारे लोग इससे जुड़ते हैं। तो ये वैकेंसी आपको दो हज़ार चौबीस में I hope कि देखने को मिलेगी। तीन हज़ार पचपन में तो आप नब्बे परसेंट तो ना ही मान के चले कि वैकेंसी आएगी इसमें नर्सिंग की, हो सकता कुछ पद दे दिए जाएं, अदरवाइज़ दो हज़ार इन तीन हज़ार पचपन पदों में आप नब्बे परसेंट मान के चलिए कि वैकेंसी नहीं आएगी। लेकिन दो हज़ार चौबीस में आपको नोटिफिकेशन देखने को जो है नर्सिंग का मिल सकता है, ये आपका हंड्रेड परसेंट श्योर है, क्योंकि इलेक्शन से पहले भर्ती आनी ही आनी है और ये हमेशा से होता रहा है कि इलेक्शन से पहले भर्तियां निकाली ज़रूर जाती हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने सारी अपडेट्स आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दी है। तो काफ़ी लोगों को जो कन्फ्यूजन था कि तीन हज़ार पचपन जो भर्ती करने जा रहा है UPPSC, क्या उसमें नर्सिंग की वैकेंसी आएगी या नहीं आएगी, तो ऐसे में आप नब्बे परसेंट ना मान के चलिए कि वैकेंसी यहाँ पर देखने को मिलेंगी। तो ये पूरी अपडेट मैंने आपके साथ यहाँ पे शेयर की है। I hope ये वीडियो आप सभी कैंडिडेट्स के लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।